इस्क के नशे में हम चूर एक कूपसुरत स्हारिस्टा गवावत्तेaksi इस्क के नशे में हम चूर एक खूबसूरत छारिस्ता गवावत्ते ठुकराया हमारे यार ने हमें कुछ इस तरह और हम वैस अपसूरत में आ बैठे बहुत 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 शुक्रिया एक शेर पेश करना चाहूंगा कि चलो आज जन्नत की तलाश में चलते हैं मुसाफिर बन हर गल्यों में गूम यहां वहां उसकी खोज में चलते हैं चलो आज जन्नत की तलाश में चलते हैं मुसाफिर बन हर गल्यों में गूम यहां वहां उसकी खोज में चलते हैं लेकिन बनकर शाम का भूला जब लोटे अपनी कुटिया में वापस तो पता चला मा के चर्णों में ही तो स्वर्ग मिला करते है शुक्रिया शुक्रिया अपनी नजम पर आना चाहूंगा यह नजम इस बारे में है कि एक लड़की की विदाय हो रही है और वो अपने जजबात एक खत में लिख रही है अपने मा के बारे में तो वो नजम शुरू करना चाहूंगा तुमसे जुदाई मेरी आखे सेह नहीं पाएगी खतलिक तो रही हूँ पर कलम सारी बाते कह नहीं पाएगी 25 साल की मेरी सारी यादे यहीं रह जाएगी सच कहती हूँ मा तुम्हारी याद बहुत आएगी बचपन में तुम बाल सवारती थी जुए भी निकालती थी गिरती थी अगर मैं खेलते खेलते तो बड़े प्यार से मुझे संबालती थी गल्ती करने पर हाथ तुम मुझे जोरो से डाटती थी और अगर ना मानू तुम्हारी बात सारी तो कभी-कभी प्यार से थपड़ भी मारती थी स्कूल जाने के लिए स्कूल ड्रेस भी तुम पहनाती थी टिफिन कडबबा तो देती थी और साथ में दो चोटिया भी बनाती थी टीवी सीरियल दोनों को एक ही पसंद है पर खाने की चोईस अलग अलग थी अब कैसे कहूं में इस दुनिया से के मेरी मा सबसे अलग थी शुक्रिया शुक्रिया तुम्हें साडी पहनता देख मैं भी साडी लेकर बड़ी बन जाती थी लिपस्टिक गहने मेक अप तुम्हारी हर चीज खुद पर आजमाती थी वो साडी वो मेक अप वो आइना वो कंगी सब यही रह जाएगी कैसे कहूं में मा तुम्हारी याद बहुत आएगी शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया वो मेरा जाडू पोच्छा ना करने पर तुम्हारा चिल्ला ना आज प्यारा लगता है यह मा बेटी का रिष्टा तुम्हारा या मेरा नहीं हमारा लगता है तुम हमेशा कहती थी भिंडी की सबजी में नमक थुड़ा ज्यादा लगता है और बाल खुले मत रखो तेल डाला करो आज यह बाते तुम्हारा एक अफसाना लगता है शुक्रिया अब ससुराल जाओंगी तो पता चलेगा कि चार लोगों के लिए कितना खाना लगता है आसु तुम्हारी आख में भी है लेकिन फिर भी होठों पे हसी शायद मेरी ही खुशी का बहाना लगता है शुक्रिया मूबाइल रखो और काम में हाथ बटाओ अब कौन ऐसे डाटेगा मुझे यह बाते बस खयालों का फसाना लगता है मेरे लिए तुम ही मेरी सब कुछ हो मा बाकी सब बे मतलब जमाना लगता है शुक्रिया यह सारी बाते खत में नहीं शायद दिलों में बस जाएगी कैसे कहूं मैं मा तुम्हारी याद बहतायेगी शुक्रिया शॉपिंग तुम्हारे साथ किया करती थी अब दोस्तों के साथ जाने लगी मा देखो मैं बड़ी हो गई, मैं ससुराल जाने लगी खत लिखते लिखते वो सभी यादे मुझे याद आने लगी मा जितना तुमसे दूर जा रही हो, उतना ही तुम्हारे पास आने लगी देखो मा दर्वाजे पर मेरी बारात आने लगी एक नई जिन्दगी की रोशनी अब दिल पर चाने लगी तुम्हारा आशिरवात तो साथ है, फिर भी कैसे करूंगी मैं ये सब ये बाते मेरे मन को सताने लगी, मा आप मैं नहीं रहूंगी तुम्हारे पास भाई तुम्हारा खायल तो रखेगा ना, यहीं दुआ रोज उस रप से मागने लगी इससे ज्यादा शायद मेरी कलम कुछ लिख नहीं पाएगी, बस इतना कहना चाहती हूं मा, तुम्हारी याद बहुत है शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया